जैहिं दोस्तों, मैं रोहित आप सभी का स्वागत करता हूँ जैयुश्टडी के इस प्लेटफॉर्म पर और आज हम लोग पॉलिटी में कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देखेंगे Union Executive यानि संग्ये कारेपारिका के बारे में अब संग्ये कारेपारिका के बारे में कई सारे वीडियो बनेंगे आज हम कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को देख लेते हैं क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि अनुछेद 52 से लेके 78 तक काफी सारे अनुछेद कवर होते हैं तो चली सबसे पहले शुरू करते हैं तो सबसे पहले जब भी हम एक्जेक्यूटिव अपने कारेपारिका के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले हमारे पास जो नाम या आर्टिकल याद आएगा वो है अपने राष्ट्रपती क्योंकि राश्ट्रपती में ही केंद्रियक, संगियक, कारेपालिका की सारी शक्तिया नहीं थे All the powers of the Central Government are vested in precedent ठीक है? तो Article 52 यानि कि अनुछित बावन हमारे राश्ट्रपती के बारे में बताता है तो Article 52 कहता है कि अपने देश में राश्ट्रपती का पद है राश्ट्रपती होने चाहिए, राश्ट्रपती है अब राश्ट्रपती क्या है? तो राश्ट्रपती हमारे एक्जिक्यूटिव हमें पता है कि हमारे जो समीधाने उसमें तीन मुख्य स्थम्भ हैं तीन मेन पिलर हैं, जो है एक legislature, यानि कि उनका काम होता है कानून बनाने का एक होके executive, उस बनाय हुए कानून को पालन करने का, उसको लागू करने का, जिमेदारी जिस सरकार के ब्रांच पे होती है, समिधान के जिस अंग पे होती है, वो executive कहलाता है और तीसरा जो हमारा मुख्य ब्रांच है जो हमारे समिधा ने लिखा हुआ है वो हमारा जुडिशरी है जिसे हम नियायपालिका कहते हैं तो आज हमारा फोकस एक्जीक्यूटी पर है यानि की कारेपालिका पर अब कारेपालिका के हेड कौन है वो हेड है राष्ट्रिपती त अच्छा अब राश्टरपती से हमारी शुरुवात होती है अगला आर्टिकल आता है अर्टिकल 53 यानि कि अनुछे तिरपन अब आर्टिकल 53 क्या बोलता है, आर्टिकल 53 हमें यह जानकारी देता है कि केंद्रे सरकार संघ्협 कारेपाली का कि जो ताकत है जिसका भी हमने चिक किया था वो कहा नहीं थै कहा वेस्टेड है वो है राष्ट्रपती में वेस्टेड है यानि कि एक्जीक्यूटी पावर ऑफ यूनियन इस वेस्टेड इन प्रेसिडेंट ठीक है तो संग की कारेपाली का जो वो राष्ट्रपती के अंदर है राष्ट्रपती को उनके पास हमारे पावर है और हम उसी से सारा काम देखरे कर रहे हैं उनी को हेड बनाकर हम सारा काम कर रहे हैं अब राष्ट्रपती ये काम कैसे करेंगे ठीक तो राष्ट्रपती या तो खुद उस काम को देखेंगे या तो officers वो अधिकारी वो लोग जो उनके subordinate है यानि कि जो उनके rank की नीचे माने गए हैं वो उस कारे को उनके बिहाव पे यानि राष्ट्रपती मौजूद है राष्ट्रपती खुद वो काम को नहीं कर रहे हैं लेकिन राष्ट्रपती के नाम पर कोई और उस काम को देख रहा है और final जो मोहर है वो राष्ट्रपती जी का लग रहा है तो ये काम केंदर सरकार कर रही है ठीक है तो आर्टिकल 53 इसे के बार में जनकारी देता है एक जनकारी और हमें देता है कि हमारी जो तीनों सेनाएं है एर फोर्स हमारी आर्मी हमारी नेवी इन सभी का supreme commander मतलब सबस कौन है वो supreme commander कोई और नहीं वो है अपने राष्ट्रपती ठीक है तो ये दो जनकारी हमें आर्टिकल 53 से मिलती है आगे बढ़ते हैं आर्टिकल 54 आर्टिकल 54 अनुछे 54 को आप देखेंगे तो इसमें बात की गई है कि अब राष्ट्रपती को चुनने की बात की गई है कि वो कैसे चुने जाएंगे उनको कौन चुनेगा देखिए जब भी हमारे हाँ चुनाव होता है विधायक के लिए सांसद के लिए तो उनको चुनने का काम तो हम और आप करते हैं ठीक है वो सीधा सीधा सीधे चुनाव का एक प्रक्रिया है एक हिस्सा है तो इसलिए उसको direct election का part का कहा दिया जाता है लेकिन राष्ट्रपती का चुनाव में हम और आप जाके vote नहीं देते हैं हमारे द्वारा चुने गए प्रतीनी थी राष्ट्रपती को vote देते हैं तो जो हमारे द्वारा चुने गए प्रतीनी थी हैं elected members हैं चाहे वो सांसद हो यानि कि elected MPs हो चाह हैं मददाता जो अब राष्ट्रपती को चुनेंगे वो हमारा कहलाता है Electoral College यानि निर्वाचक गण निर्वाचन करने वाले गण चुनने वाले लोग निर्वाचक गण अच्छा तो इसमें कौन-कौन से विधायक और सांसादाएंगे क्या इसमें हमारे जैसे उत्तर प्रदेश में दो हाउस होते हैं Legislative Council होता है विधान मंडल और एक विधान सभा Legislative Assembly तो क्या ये दोनों ही विधायक चुननेंगे राष्ट्रपती के चुनाओं में शामिल होंगे नहीं वो विधायक और वो सांसद जो हमारे द्वारा सीधे सीधे चुने गए हैं सिर्फ उनकी जिम्मेदारी होगी राष्ट्रपती को चुननेंगे ठीक है यहां तक बास समझ में आती है तो इसका मतलब हो गया कि जब भी चुनाओं होगा राष्ट्रपती का तो उसमें अपने उत्तरप्रदेश के विधायक लोग तो हिस्सा उसमें पार्टिपेट करेंगे वो तो उनका हिस्सा होंगे लेकिन विधान मंडल लेजिसलेटिव काउंसिल के जो विधायक लोग है वो उनका हिस्सा नहीं होंगे क्योंकि हमने उन्हें सीधा-सीधा नहीं चुनाएं डारेक्ट इलेक्शन में नहीं आएं थे वो यानि MLCs of legislative, उत्तरपेदेस legislative councils are not a part of an electoral college who will elect the president और reason क्या है? कारण इसका यही है since they are not a part of the direct election चुकि वो सीधा-सीधा चुनाओं के हिस्सा नहीं थे अच्छा, इसमें दो और बात ध्यान देने वाली बात यह है कि एक आपका हो गया दिल्ली का विधान सभा और एक हो गया आपका पुडुचरी का विधान सभा चुकि यहाँ पे सीधे-सीधे चुनाओं होते हैं सरकार बनती है तो इनके विधायक भी उसमें हिस्सा लेंगे जैसा कि सीधा-सीधा आर्टिकल 54 में बोला गया है चलिए अब अगले आर्टिकल पर आते हैं आर्टिकल 56 आर्टिकल 56 को ध्यान से देखेंगे तो उसमें बताया गया है कि आपने राष्टेपती को चुन लिया अब राष्टेपती को चुनने के बाद उनके ऑफिस में समय बिताने की बारी आ गई अब उनके कारक की बारी आ गई तो जो टेन्योर है यानि कि जो पदावधी है पदावधी मतलब उनके पद की अवधी दिर्ग संदी हो गया पद प्लस अवधी पदावधी तो इसमें जो उनकी पद की अवधी है कि वो कितने साल तक रहेंगे क्या वो चार साल के लिए रहेंगे छे साल के लिए रहेंगे नहीं उनका टेन्योर बोला गया है कि राष्ट्रपती जिस दिन अपने आफिस में जाएंगे वहां से 5 साल के लिए अपने आफिस में रहेंगे तो मान लिजे कि 1 फरवरी 2023 को राष्ट्रपती शपत ग्रांड लेके अपने आफिस में कारेबार संभालते हैं तो 1 फरवरी 2023 से जो अगला 5 साल है एक फरवरी 2028 वहां तक राष्ट्रपती को माना जाएगा कि इन 5 सालों के लिए आपको हमने चुना है ठीक है ध्यान देने वाली बात रहती है कि कौन से 5 साल को चुना गया है क्या वो 5 साल उनके चुनाओं के डेट से जोड़ा गया है तो क्या 20 जनवरी से ही काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी उनके 5 साल के लिए नहीं जिस दिन वो पहले दिन कदम रखेंगे ओफिस में वो 5 साल वहां से जोड़े जाएंगे ठीक है फिर इसमें इस आर्टिकल में और भी जनकारी दी गई है कि राष्ट्रपती जी अपना भी चर्चा करेंगे लेकिन अगर राष्ट्रपती जी को आफिस से हटाया गया या हटाया जाना है तो वो किस विधी किस प्रोसेस के थ्रू होगा ऐसा तो देखिए आर्टिकल 61 अनुछे देखसाट इस पर बोलता है कि राष्ट्रपती जी सिर्फ एक ग्राउंड सिर्फ एक ऐसा आपका कारण बनता है कि राष्ट्रपती जी को वहां से हटाया जा सकता है उनके पत से और वो क्या है वो है वाइलेशन ऑफ दे कॉंस्टिचूशन का मतलब क्या हो गया कुछ ऐसा लग रहा है कि समिधान का दुरूपयोग कर रहे हैं या हनन कर रहे हैं बिलकुल स बस इसी एक लाइन को लिखा गया है कि वाइलेशन ऑफ दे कॉंस्टिचूशन अगर राष्ट्रपती जी समिधान का हनन करते हैं उनकी ताकत का दुरूपयोग कर रहे हैं अपने पत पे तो उनको उनके पत से हटाया जा सकता है उसके लिए आपको महाबयोग चलाना जिसको impeachment कहते हैं अच्छा ये violation of the constitution जो है क्या इसको define किया गया है क्या बताया गया है कि राष्ट्रपती जी ऐसा क्या क्या करेंगे तो उससे हमें ये पता चलेगा कि अच्छा राष्ट्रपती जी ने तो समिधान का हनन कर दिया है जी नहीं राष्ट्रपती जी ने ऐसा राष्ट्रपती जैसा क्या करेंगे कि हमें ये बात पता चलेगी ऐसा समिधान में नहीं लिखा गया है ठीक है समिधान में इसको इसले ने लिखा गया है क्योंकि बहुत सारी चीजें अगर आप शुरुआत महीं बता देंगे तो future में भविशय में होने वाली घटनाओं क पहली निर्धारित कर दे रहे हैं जो कि पूरी तरीके से सही नहीं है समय समय पे आने वाली पीडियों पे जो बुद्धी जीवी वर्ग वहां तक उस पत तक पहुंचेंगे जो मंत्री बनेंगे जो जज़ बनेंगे तो उनकी बुद्धी मता उनके विजडम पे ये बात आखिर वो लोग क्या समझते हैं कि राष्ट्य पती जी ने ऐसा किया है कि उनको उनके पत से हटा देना चाहिए अब बारी आती है आर्टिकल 58 यानि अनुछेद अंठावन की इसमें बोला गया है कि राष्ट्य पती जी जो है तो उनको हटाने का तरीका ये है कि जिस भी हाउस को लोग सवय राज्य सवा में सांसतों को लगता है कि नहीं राष्ट्य पती जी अपने पत का दुरुपयोग कर रहे हैं संसत का हनन कर रहे हैं और इसलिए अब उनको उनके पत से हटाया जाना बहुत जरूरी हो गया है तो वो 14 दिन पहले एक notice जारी करेंगे एक notice देंगे अपने house के head को जैसे माल लिजे वो chairman है या deputy chairman है जो समय house को संभाल रहे होंगे और जो लोग सभा है उसमें माल लिजे speaker या deputy speaker होंगे तो उस समय जो है ये सांसाद लोग जाके उनको notice देंगे 14 दिन पहले देना पड़ेगा तो माल लिजे कि अगर आप चाते हैं कि राष्टेपती जी को हटाने का महावियोग का जो प्रक्रिया है जो process है या जो resolution है वो शुरू होना चाहिए 14 फरवरी से तो एक फरवरी को राष्टेपती जी को हटाने का जो नोटीस है वो एक फरवरी को उनके house के head के पास ये चली जानी चाहिए कि सर हमें हटाना है राष्टेपती जी को चली ठीक है तो 14 दिन बाद का वो जो नोटीस है वो फिर 14 दिन के बाद से start होगा प्रक्रिया तो 14 फरवरी से मालीजे फिर शुरू हो जाएगा कि चलो ठीक है राष्टेपती जी को हटाने की प्रक्रिया शुरू होती है अच्छा ये तो आपका हो गया आर्टिकल 61 61 में जो बात हो रही है उसके बाद फिर क्या होगा उसके बाद ये होगा कि मालीजे लोगसभा में कुछ सांसदों ने शुरूबात किया तो उसमें नियम ये बनाया गया है कि कम से कम एक चौथाई मेंबर यानि 25 परसेंट लोगसभा के मेंबर ये नोटिस लेके पहुँचने चाहिए अपने स्पीकर के पास में लोगसभा की बात हो रही है तो कि स्पीकर महोदया महोदया हमें राष्टेपती को हटाने की प्रक्रिया शुरू करनी है ये हम 25 परसेंट सांसदों की नोटिस आपके पास रही तो वो जाके मालीजे जमा कर देते हैं उसके बाद वो मंजूर कर लेते हैं इस पीकर तो मंजूर होने के बाद फिर आगे की प्रक्रिया शुरू होती है एक चौथाई मेंबर्स कम से कम जमा करते समय होने चाहिए उसके बाद राष्टेपती के उपर लगे आरोपों की जांच होगी अब उस चार्ज को देखने के बाद अगर हाउस को लगता है कि नहीं अब इस पे वोटिंग करानी चाहिए इनको हटाने के लिए तो पूरे जितने भी मेंबर्स मौझूद हैं उनके दो तिहाई मेंबर्स जैसे माल लिजे कि लोकसभा में 543 मेंबर हैं तो दो तिहाई जो 543 के मेंबर्स में होंगे उतने सांसदों को साथ देना होगा सपोर्ट देना होगा इस रिजोलूशन पे तो जो दो तिहाई मेंबर्स होंगे उनको सपोर्ट देना होगा ठीक है और अगर वो support कर देते हैं तो लोग सभा से ये notice पारित हो जाएगी और जैसे ही वो pass होगा लोग सभा से फिर वो राज्य सभा के पास जाएगा राज्य सभा भी फिर उसी तरीके से लोग सभा की तरह उसका जाच करेगा जाच करने पर अगर उनको भी ऐसा लगता है कि नहीं राष्ट्रपती जी ने वाके कुछ गलती की है तो फिर उस पे भी दोती हाई अगर माली जिस मुद्दे पर वहां के सांसत भी समर्थन दे देते हैं जिस दिन दूसरे हाउस ने पास कर दिया इस रिजोलूशन को उसी दिन से राष्ट्रपती जी अपने ऑफिस से हटा दिये जाएंगे ठीक है चलिए ये तो था राष्ट्रपती जी को हटाने का एक प्रोसेस अब हम बात करते हैं आर्टिकल 58 के बारे में ठीक है? यानि कि अनुछे दंठावन के बारे में इसमें बात किया गया है कि जो राष्ट्रपती बनेंगे हमारे देश में उनकी कौलिफिकेशन क्या होगी? तो उनकी कौलिफिकेशन के लिए बारे में बताया गया है कि वो भारत के नागरिक होने चाहिए ठीक है? इंडिया सिटिजन और उनकी उम्र 35 साल पूरी हो जानी चाहिए साथ ही साथ वो लोग सभा का चुनाओ लडने के लिए भी इलिजिबल हो देखिए सिर्फ लोग सभा के लिए अगर आपको election लडना है तो आपकी उम्र 25 साल पूरी हो जानी चाहिए और राज्ये सभा में अगर आपको खड़ा होना है तो 30 साल आपकी उमर पूरी होने चाहिए तो कभी कभी कुछ लोग कोई confusion होता है कि अच्छा अगर 25 साल लोग सभा के लिए पूरी हो जानी चाहिए और लोग सभा का eligibility इसमें लिखा हुआ है तो इसका मतलब कि 25 साल पूरा हो गया है तो राष्टेपती जी हो सकता है अगर वो एक्जाम में confused होते हैं तो होता है अच्छा तो 25 साल हो सकता है कि राष्टेपती जी का minimum wage हो नहीं 35 साल minimum wage होने चाहिए साथी साथ लोग सभा का चुनाओ लड़ने के लिए भी eligible होने चाहिए अच्छा चलिए अब आप देखते हैं आगे की बार देखिए एक privilege विशेशाती कारवे बात कर लेते हैं राष्टेपती जी के जो privileges हैं जो उनको दी जाने वाली सुविधाएं हैं वो आपका second schedule में cover होता है इस schedule को हम लोग अलग से काफी detail में देखेंगे अभी बस इतना बता देते हैं कि जो आपका second schedule है उस schedule में राष्टेपती जी को दी जाने वाली सुविधाएं cover होती हैं अच्छा इसके अलावा और कौन-कौन से लोग हैं और कौन से समिधानिक पत पे बैठे वैसे लोग हैं जिनके लिए ये second schedule उनको cover करता है तो देखिए उसमें राष्टेपती हैं राष्टेपती की equivalent state में हम किसको head of the state मानते हैं वो मानते हैं हम governor को तो governor भी second schedule में उनकी भी सुविधाएं दिया जने वाला विशेशादिकार वो cover है इसके अलावा supreme court के chief justice और जो बागी judges हैं ठीक उसी तरीके से आप state में हाई court के chief justice और बागी judges हैं अब आप आईए speaker और deputy speaker लोग सभा के उसी तरीके से speaker और deputy speaker आपके legislative assembly के ठीक है और उसी तरीके से आपका chairman और deputy chairman राज्य सभा के हो गए तो जहां जहां विधान मंडल है ठीक है विधान मंडल है जैसे यूपी में विधान मंडल है legislative council है तो वहां के फिर जो chairman है डिप्टी chairman है वो cover हो गए तो इतने लोगों को और हाँ साथ ही साथ कैग control and auditor general ठीक है तो इतने office पे बैठे वे जो पत पे बैठे वे लोग है इन सभी के विशेशादिकार दी जाने वाली सुविधा, salary इनको cover करता है कौन second schedule तो ये रही कुछ अनुछेद union executive संगिय कार्यपारिका से related आप देख रहे हैं कि ये 52 से शुरू के 78 तक जाता है तो बीच में अभी हमें काफी सारी और अनुछेद को देखना बागी है ठीक है signing off रोहित पूरा वीडियो देखने सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जाए हिंद